नमस्कार, मेरे चैनल में आपका स्वागत है। आज मैं आपके लिए नई रेसिपी लाई हूँ, एकदम बाजार जैसा खिला खिला farali chivda. सबसे पहले हम देखेंगे चिवड़ा बनाने के लिए सामग्री। यहाँ पे मैंने छील के निकाल के 300 ग्राम आलू लिए हैं, एक कप ली है नायलॉन साबूदाना, वज़न है 100 ग्राम। एक कप ली है मूंगफली, मूंगफली का भी वज़न 100 ग्राम है। और लेंगे हम थोड़े कड़ी पत्ते और पाँच से छः लेंगे हरी मिर्च। हरी मिर्च आप अपने टेस्ट के हिसाब से ले सकते हो। और लेना है हमें यहाँ पे एक थाली और स्लाइसर। स्लाइसर का जो बड़ा साइज़ है उसी से हमें आलू को कद्दूकस करना है और हमें ध्यान से कद्दूकस करना है ताकि हमारी उंगली वगैरह ना छिले। इसी तरह मैं सभी आलूओं को कद्दूकस कर लूँगी। देखिए आलू हमारे कद्दूकस हो गए हैं। अभी हमें लेना है एक कटोरे में पानी और पानी में कद्दूकस किए हुए आलूओं को डाल देना है और हमें जल्दी डालना है ताकि आलू काले ना पड़े। और हमें हाथ से लेना है कद्दूकस किए हुए आलू और जितना हमसे पानी निकलता है उतना हमें दबा के निकाल लेना है। देखिए इस तरह। एक लेना है कॉटन का कपड़ा और कॉटन के कपड़े को हमें एक प्लेट पे बिछा देना है और डालना है उसमें कद्दूकस किए हुए आलू। ये आलू डल गए हैं हमारे और डालेंगे और चारों साइड से हमें कपड़े को फोल्ड कर लेना है और एक पोतली बना लेनी है। और देखिए इस तरह रगड़ना है ताकि जो भी एक्स्ट्रा पानी होगा कद्दूकस किए हुए आलूओं में वो कपड़े को चिपक जाएगा और आलू थोड़े सूख जाएंगे। और देखिए खोल देंगे अभी। देखिए पानी कपड़े को लग गया है और आलू थोड़े से सूख गए हैं। अभी हम रखेंगे गैस पे तेल। देखिए तेल रखा है मैंने और गरम आ चुका है। थोड़े कद्दूकस किए हुए आलू डाले हैं हमने, देखिए ऊपर आए हैं। और तेल हमें ज़्यादा गरम नहीं करना है, जैसे हम दाल के पकोड़े बनाते हैं उस तरह बिल्कुल भी नहीं रखना है तेल को, थोड़ा कम गरम रखना है। और देखिए आलू डाल दिए हैं मैंने और अभी घुमाने के बाद में हमें थोड़ा पावर को तेज करना है गैस के। और देखिए थोड़ा कलर चेंज हो गया है, अभी मैंने कम कर दिया है गैस को, मीडियम रखा है। और देखिए कलर और चेंज हो गया है और अभी ब्राउन आ गए हैं तो हमारे कद्दूकस किए हुए namkeen तैयार है। अभी और डाल देंगे और देखिए अच्छे से घुमा लेंगे।
अभी मीडियम फ्लेम ही है। घुमाने के बाद में हमें हाई फ्लेम करना है। हाई फ्लेम कर दिया है। आलू का जैसे हल्का कलर चेंज होता है तब हमें और मीडियम कर देना है, क्योंकि कद्दूकस किए हुए आलू जल्दी जलते हैं। देखिए गोल्डन ब्राउन हो गए हैं अभी। इस namkeen को भी हम निकाल लेंगे। यहाँ पे हमारी आलू की namkeen बिल्कुल तैयार है और देखिए कितनी क्रिस्पी बनी है और कितनी अच्छी लग रही है। थोड़ी मैं तोड़ के दिखाऊंगी। देखिए कितने अच्छे से टूट रही है। मैंने अभी गैस का पावर एकदम कम किया हुआ है क्योंकि मूंगफली तलनी थी हमें, इस वजह से ज़्यादा गरम तेल में हमें मूंगफली को नहीं तलना है क्योंकि मूंगफली जल्दी जलने लगती है, इसीलिए कम ही गरम तेल में हमें मूंगफली को तल लेना है। और देखिए यहाँ पे हमारी मूंगफली फ्राई हो गई है। अभी हम मूंगफली को भी निकाल लेंगे। देखिए अच्छे से फ्राई हो गई है। सारी मूंगफली निकाल ली है। इसी तेल में हम तलेंगे अभी नायलॉन साबूदाना, लेकिन मूंगफली निकालने के बाद में आपको तेल को अच्छे से गर्म करना है। जैसे हम दाल के पकौड़े बनाते हैं उसके लिए तेल रखते हैं अच्छे से गर्म, उसी तरह नायलॉन साबूदाना तलते टाइम भी तेल को रखना है, तभी नायलॉन साबूदाना अच्छे से आपका फूटेगा। और देखिए कितने अच्छे से फूट रहा है और अच्छे से चटक रहा है। यहाँ पे हमारा रेडी हो गया है, भी निकाल रहे हैं नायलॉन साबूदाना। यहाँ पे मैंने मिर्ची को बीच में से कट करके चार टुकड़े बना लिए हैं और तल ली है मिर्ची को भी, और तल लेना है हमें कड़ी पत्ता। और यहाँ पे हमारी सारी सामग्री बिल्कुल तैयार है। हमने डाला है सबसे पहले नायलॉन साबूदाना, फिर डाली है मूंगफली, फिर डाला है आलू का बना हुआ namkeen, फिर डाले हमने कड़ी पत्ते, हरी मिर्ची, और हमें डालना है यहाँ पे स्वादानुसार सेंधा नमक। अगर आप खाते हो तो ही डालना, नहीं तो स्किप करना। और डाला है मैंने आधा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्ची पाउडर और अच्छे से हमें मिला लेना है farali chivda को एकदम हल्के हाथ से। अगर आप कड़ी पत्ता व्रत में पसंद नहीं करते हो या खाते नहीं हो तो आप मत डालिएगा, स्किप करिएगा।
और देखिए कितने अच्छे से हमारा farali chivda बन गया है। मेरा ये वीडियो आपको पसंद आता है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें और कमेंट में बताइए ये मेरी रेसिपी आपको कैसे लगी। अगर आप मेरे चैनल पे नए हो तो आइकन बटन ज़रूर प्रेस करें ताकि जो भी मैं वीडियो बनाऊँ वो आप तक पहुँचे। धन्यवाद।